Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पोसाकोनाज़ोल मेडिसिन के बारे में। तो ये एक एंटी फंगल मेडिकेशन है और अलग-अलग फंगल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के BASIC USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका डेली DOSE, सीखेंगे उसके SIDE EFFECT, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि पोसाकोनाज़ोल का सही उपयोग हम किस तरह से करें और कौन सी बीमारी में उसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती है, उनके dose, SIDE EFFECT, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी सरल भाषा में, अफोर्डेबल प्राइस के अंदर PHARMAROCKS की ऐप पर। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब आप हमारे second channel को भी सब्सक्राइब करेंगे जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, कि वहाँ पे आप अलग-अलग ये हॉलीवुड की मूवीज़ को देख पाएंगे, वो भी हिंदी में अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा second channel जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। तो अब समझते हैं पोसाकोनाज़ोल मेडिसिन के बारे में। तो पोसाकोनाज़ोल ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम Antifungal drug कहते हैं, और स्पेशली जो अलग-अलग जो फंगल इन्फेक्शन होते हैं, फूग के कारण होने वाले जो इन्फेक्शन होते हैं, उसको ट्रीट करने के लिए उसके इलाज में ये मेडिकेशन को यूज़ की जाती है। और ये मेडिकेशंस क्या करती है, रिड्यूस करती है फंगस के ग्रोथ को और अपना जो है वो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। तो ये मेडिकेशंस कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सामने इफेक्टिव है? तो सबसे पहले जो फूग की जो तीन ऐसे स्पीसीज है, एक है कैंडिडा की, यहाँ पे जो आप डायग्राम में जो देख रहे हैं वो है कैंडिडा स्पीसीज, तो इसके सामने ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। सेकंड कि जो एस्परजिलस की जो स्पीसीज होती है उसके सामने भी उसकी काफ़ी अच्छी इफेक्टिवनेस है। और तीसरा जो जाइगोमाइसेट्स जो है उनके सामने भी ये काफ़ी पावरफुल एंड इफेक्टिव साबित होती है। तो इस तरह से ये बहुत सारे अलग-अलग जो फूग होती है, जो अलग-अलग टाइप की जो हार्मफुल फूग होती है, उनके कारण होने वाले फंगल इन्फेक्शंस को ये मेडिकेशन ट्रीट करती है। तब उसके लेबल की हम स्टडी करते हैं अच्छे से। तो उसके जो टैबलेट्स होते हैं 100 मिलीग्राम के, तो उसकी हम बात करें तो ये गैस्ट्रो रेजिस्टेंट टैबलेट रहते हैं, 100 मिलीग्राम जितनी उसकी स्ट्रेंथ रहती है। और यहाँ पे एक डायरेक्शन खास है कि आपको जो उसको स्टोर करना है 30 डिग्री या फिर उससे कम टेम्परेचर पे, और मॉइस्चर से ये मेडिकेशन को आपको जो है वो प्रोटेक्ट करना है। दूसरी ये जो बात है कि ये टैबलेट को जो है वो आपको स्वेलो कर देनी है और ना ही उसको चबानी है और ना ही उसको तोड़नी है। बिना तोड़े या बिना क्रश किए डायरेक्टली आप उसको जो है वो पानी के साथ स्वेलो कर सकते हैं। फिर ये मेडिकेशन को आप जो है वो बच्चे से दूर रखें। और दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो टैबलेट स्पेशली इंडिकेट किए जाते हैं, मतलब कि यूज़ किए जाते हैं ऐसे पेशेंट्स के जिनकी एज तेरह साल या फिर उससे जो है वो ज़्यादा है, तो ये खास आप ध्यान रखें, बिलो थर्टीन के अंदर ये टैबलेट्स को जो कभी भी आप यूज़ ना करें। फिर दूसरी बात आती है कि यहाँ पे उसकी वार्निंग कि जो ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है तो प्रॉपर जो स्पेशलिस्ट होते हैं उनके प्रिस्क्रिप्शन के बिना ये मेडिकेशन को जो है वो रिटेल में जो है वो नहीं बेचनी चाहिए। फिर उसके वर्किंग के बारे में समझे तो किस तरह से ये मेडिकेशन काम करती है, तो जितने भी अलग अलग जो सीरियस फंगल इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए पोसाकोनाज़ोल मेडिकेशन जो है वो यूज़ किए जाते हैं कि ऐसे इन्फेक्शन कि जहाँ पे दूसरे एंटीफंगल मेडिकेशंस काम नहीं कर रहे या फिर दूसरे एंटीफंगल मेडिकेशंस जो है वो इफेक्टिव साबित नहीं हो रहे, तो ऐसे कंडीशंस में आपके पास ये पोसाकोनाज़ोल का ऑप्शन रहता है कि जैसे कि समझो कि आपने फ्लूकोनाजोल यूज़ किया, इट्राकोनाजोल यूज़ किया, वेरिकोनाजोल यूज़ किया, जितने भी दूसरे एंटीफंगल है वो सब आपने यूज़ किया, फिर भी आपका फंगल इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा, तो उस वक्त आपके पास ये पोसाकोनाज़ोल का ऑप्शन रहता है। और ये मेडिकेशंस क्या करती है, जो फूग होती है उनकी ग्रोथ को जो है वो इनहिबिट करती है और इस तरह से जो इन्फेक्शन जो होता है उसको ठीक करती है। तो अलग अलग कंपनीज उसको मैन्युफैक्चर, जहाँ पे आप देख सकते हैं जो ग्लेनमार्क और कैंडी पोस्ट जी आर करके उसके गैस्ट्रो रेजिस्टेंस टैबलेट बना रहे हैं, इसकी स्ट्रेंथ भी आप देखो तो ये हंड्रेड मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ही ये टैबलेट्स अवेलेबल है। फिर उसकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखिए कि किस तरह से ये मेडिकेशन काम करती है। तो पोसाकोनाज़ोल क्या करता है कि एक broad spectrum azole antifungal class का मेडिकेशन है कि जैसे हमने देखा कि बहुत ही अलग अलग टाइप के जो वेराइटीज़ है फूक की, सभी के सामने इसकी इफेक्टिवनेस है। तो ये मेडिकेशन क्या करते हैं कि एक पाथवे होता है फंगल सेल को और उसकी सेल मेम्ब्रेन को डेवलप करने के लिए कि ये पाथवे में जो स्क्विलिन होता है वो आगे जाके लेनोस्टेरोल में कन्वर्ट होता है और ये लेनोस्टेरोल आगे जाके अर्गोस्टेरोल के अंदर कन्वर्ट होता है और ये अर्गोस्टेरोल को कोई भी फंगस जो है वो यूटिलाइज करती है अपने फंगल सेल मेम्ब्रेन को बनाने के लिए। तो हमारा जो ये मेडिकेशन है पोसाकोनाज़ोल, ये क्या करता है, ये लेनोस्टेरोल फोर्टीन अल्फा डीमिथाइलेज जो एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को जो है वो इनहिबिट कर देता है कि जिससे आ, क्या होता है कि आगे जाके ये जो फंगस होती है उसका सेल मेम्ब्रेन का जो है वो डेवलपमेंट नहीं होता। कि समझे कि लेनोस्टेरोल भले है बट ये वाला एंजाइम वहाँ पे मौजूद नहीं होगा तो आगे जाके ये अर्गोस्टेरोल भी नहीं बनेगा और अर्गोस्टेरोल नहीं होगा तो फंगस जो है वो अपना सेल मेम्ब्रेन डेवलप नहीं कर पाएगी और सेल मेम्ब्रेन नहीं बनेगा तो ये फंगस भी धीरे धीरे जो है वो डिस्ट्रॉय होते जाएगी। और इस तरह से ये एक broad spectrum anti fungal medications के तौर पे काम करता है। और दूसरी एंटी फंगल समझो कि जिस जगह पे काम ना करे तो वो सभी मेडिकल कंडीशंस जो है वो फंगल इन्फेक्शन की वहाँ पे पोसाकोनाज़ोल है वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव साबित होती है। तो अब उसके हम BASIC USE देखें तो सबसे पहले जो कैंडिडायसिस की जो कंडीशन होती है कि चाहे वो आपको बॉडी के दूसरे पार्ट्स पे हो या फिर आपके माउथ के अंदर कि ओरल थ्रश की जो हम कहते कंडीशन कहते हैं कि आपकी ओरल कैविटी के अंदर कैंडिडा अल्बिकेंस के कारण या फिर जो कैंडिडा की जो अलग अलग स्पीसीज होती है उसके कारण समझो कि फंगल इन्फेक्शन है तो उसको ठीक करता है। फिर जो ब्लास्टोमाइकोसिस की जो हम कंडीशन कहते हैं उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज की जाती है। फिर कोकाइडियोडोमाइकोसिस की जो कंडीशन उसमें भी ये इफ़ेक्टिव साबित होती है। फिर जो हिस्टोप्लाज्मोसिस की जो कंडीशन है तो ये मेडिकल कंडीशंस को भी जो पोसाकोनाज़ोल ठीक करता है। फिर और डर्मेटोफाइटोसिस की जो कंडीशन होती है किस तरह से आपके स्किन के ऊपर कि जैसे हम कहते हैं कि दाद हो जाना, वहाँ पे खुजली होना और बार बार जो है वो होता रहे कि थोड़े टाइम के लिए ठीक हो गया एंटी फंगल से फिर वापस आ जाता है, तो ऐसा है कि वो दूसरे एंटी फंगल इफेक्टिव साबित नहीं हो रहे, तो उस वक्त जब आप पोसाकोनाज़ोल यूज़ करते हैं तो वो मेडिकेशन जब इतनी इफेक्टिव साबित होती है कि उसको परमानेंटली जो है वो ठीक करता है। फिर जो पिटारियासिस वेरिकोज कलर की जो हमने बात की, वर्सिकोलर की, कि यहाँ पे जो आप कंडीशन है तो ये वाली कंडीशंस को भी ठीक करता है ये पोसाकोनाज़ोल मेडिकेशन। तो अब बात करते हैं उसके DOSE के, कि कितने DOSE में ये मेडिकेशन स्पेशली यूज़ की जाती है। तो जिसका लोडिंग DOSE है, लोडिंग DOSE मतलब कि जब आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो जो आप फर्स्ट DOSE लेते हैं या फिर जो पहले दिन के ट्रीटमेंट के पहले दिन जो DOSE लेते हैं उसको लोडिंग DOSE कहते हैं। तो वो फर्स्ट डे आप 300 मिलीग्राम बीडी मतलब कि 300 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो आप मॉर्निंग में लेते हैं और 300 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो आप इवनिंग में लेते हैं। तो इस तरह से टोटल जो है वो 600 मिलीग्राम जो है वो होता है पर डे का। तो ये हो गया फर्स्ट डे। फिर आगे जो मेंटेनेंस DOSE की जो हम बात करें तो जो मेंटेनेंस DOSE की जो सेकंड डे से शुरू किया जाता है तो वो मेंटेनेंस DOSE रहेगा 300 मिलीग्राम वंस अ डे मतलब कि दिन में एक ही बार लेते हैं कि दूसरे दिन से 300 मिलीग्राम वंस अ डे, तो उसको आप डिवाइडेड DOSE पे ले सकते हैं। जैसे कि ये जो 100 मिलीग्राम के ये जो टैबलेट्स हैं तो हर आठ घंटे पे आप जो है वो टैबलेट ले सकते हैं कि जैसे कि हंड्रेड मिलीग्राम और टी I D के तौर पे भी आप ले सकते हैं दिन में तीन बार की, जिससे टोटल 300 मिलीग्राम पर डे जितना DOSE जो है वो आपका अचीव हो जाएगा कि जिससे कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी ना हो और अगर कुछ ऐसे होते हैं तो तुरंत आप मेडिकेशन को बंद कर सकें। अब उसकी हम बात करते हैं पोसाकोनाज़ोल के साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो सबसे पहले आपको नोजिया हो सकता है और उसके बाद वोमिटिंग, मतलब कि जैसे ये डायग्राम के अंदर हम देख रहे हैं कि पहले जो है वो आपका जी घबराता है और उसके बाद आपको उल्टी हो जाती है। तीसरा, कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं ये मेडिकेशन लेने के मतलब कि दस्त हो सकते हैं। फिर हेडेक मतलब कि आपको सिर दर्द हो सकता है, एब्डोमिनल पेन की जो कंडीशन के पेट में दर्द होना जैसी कंडीशन हो सकती है, और डिजीनेस मतलब कि आपको नींद आती रहे ऐसा फील करे, या फिर और सोने में जो है वो आपको डिफ़िकल्टी हो कि भले आपको ऐसा फील हो कि आपको नींद आ रही है फिर भी आप जो है वो अच्छे से सो ना पाए, और स्टमक अपसेट के पेट में जो है वो आपको ऐसा लगे कि अनकंफर्टेबल जैसा फील हो रहा है, तो ऐसे कुछ SIDE EFFECT डेवलप होते हैं। फिर उसके हम WARNINGS की बात करें तो ये लीवर डिसीज़ जो है वो करवा सकता है, बट ये बहुत ही रेयर है। बट अगर आप कोई भी ऐसे सिम्टम्स फील करते हैं लीवर डिसीज़ रिलेटेड, जैसे कि आपका जो है वो यूरिन या फिर आपकी जो स्किन कलर है वो डार्क हो रही है, येलो भी हो रही है, यूरिन डार्क आ रहा है और सीवियर पेन हो रहा है आपको स्टमक के अंदर, मतलब कि पेट दर्द हो रहा है वो काफ़ी एब्डोमिनल पेन हो रहा है, तो तुरंत से आपको लीवर फंक्शन टेस्ट करा लेना चाहिए अगर आप ये मेडिकेशन को बहुत ही लंबे समय तक यूज़ करते हैं। फिर कोई भी ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस आपके स्किन के ऊपर डेवलप हो रही है पोसाकोनाज़ोल को लेने के बाद, तो तुरंत लेना बंद कर दे, या फिर आपको एलर्जी है किसी भी एंटीफंगल एजोल क्लास के ड्रग की, जैसे कि फ्लूकोनाजोल है, इट्राकोनाजोल है, तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दे, या फिर आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को ज़रूर से बताएं। फिर ये एक वार्निंग खास रहेगी कि अगर आप ये टैबलेट यूज़ करते हैं हंड्रेड मिलीग्राम वाले, तो वो थर्टी ईयर्स ऑफ एज या फिर उससे ज़्यादा एज के जो पेशेंट्स होते हैं उनके लिए ही ये गैस्ट्रो रेजिस्टेंस टैबलेट को आप यूज़ करें। अब बात करते हैं उसके कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की, तो किन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं लेनी है, तो सबसे पहले ऐसे पेशेंट के जिनके खून के अंदर मैग्नीशियम की जो मात्रा है वो बहुत ही कम है, तो ऐसे लोग ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें कि और मैग्नीशियम ये कम करवा सकती है और अगर आपका ऑलरेडी कम है तो मैग्नीशियम की आपके बॉडी के अंदर डेफिशिएंसी हो जाएगी। उसी तरह से पोटेशियम भी आपके खून के अंदर कम है तो ऐसे लोग भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तीसरी कंडीशन की जो टॉर्सेड्स डी पॉइंट की जो कंडीशन कही जाती है कि जो एबनॉर्मल हार्ट रिदम कि आपके जो हार्ट है उसका समझो कि आप ईसीजी निकालते हैं तो ये ऊपर वाला जो नॉर्मल है उसके कंडीशन में नीचे जो है वो एबनॉर्मल आपको देखने को मिलेगा। और उसको सही से आप देखें तो इस तरह से कुछ वेव जो है वो आपको शॉर्ट मिले, कुछ वेव लॉन्ग हो, फिर फिर से शॉर्ट। तो एबनॉर्मल हार्ट रिदम की जो कंडीशन है जिन लोगों को ये लोग ये मेडिसिन को कभी भी यूज़ ना करें। फिर जो क्यूटी इंटरवल जो है वो काफ़ी प्रोलॉन्ग होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के अंदर, वो लोग भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर कुछ ऐसे पेशेंट्स कि जिनका इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो है वो काफ़ी एबनॉर्मल आ रहा है और क्यूटी चेंजेस देखने को मिल रहे हैं जन्म से ही, तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। या फिर आपका लीवर फंक्शन टेस्ट जो है वो एबनॉर्मल है, आपका लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो वो लोग भी पोसाकोनाज़ोल को लेना अवॉइड करें। फिर जो प्रेगनेंसी के दौरान की जो हम बात करें तो सिर्फ सिंगल DOSE कि अगर लेते हैं तो भी सिंगल DOSE, वरना जो सेफ अल्टरनेटिव फ्लूकोनाजोल अवेलेबल ही है, बट फ्लूकोनाजोल से ठीक नहीं हो रहा तो एक सिंगल DOSE जो है वो पोसाकोनाज़ोल का जो है वो पेशेंट ले सकता है प्रेगनेंसी के दौरान। और अगर क्रोनिक किडनी डिसीज़ है स्टेज थ्री में तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। कि यहाँ पे आप देखो कि जो स्टेज वन होता है वो नॉर्मल फंक्शन रहता है, फिर स्टेज टू को माइल्ड लॉस ऑफ फंक्शन कहा जाता है कि थोड़े बहुत फंक्शन लॉस हो जाते हैं। जब किडनी फेलियर या फिर किडनी डिसीज स्टेज थ्री में होता है तो उसको मॉडरेट लॉस कहा जाता है, फिर स्टेज फोर में सीवियर और स्टेज फाइव में कंप्लीट किडनी फेल हो जाती है। तो अगर स्टेज थ्री में पेशेंट है तो ये मेडिकेशन को जो है वो नहीं लेनी चाहिए। तीन, चार या पाँच किसी भी स्टेज या फिर स्टेज थ्री तक है आप तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तो ये सब बात है उसके कॉन्ट्राइंडिकेशन के कि कौन से कंडीशन में पेशेंट को पोसाकोनाज़ोल यूज़ नहीं करनी है। तो हमारे सेकंड channel की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें कि वहाँ पे आप देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी हिंदी में अच्छे पिक्चर क्वालिटी के साथ, और यूज़ करें हमारी मोबाइल एप्लीकेशन और एक्सेस करें मेडिसिन कोर्स, सीखे दवाइयों के BASIC USE के बारे में, DOSE के बारे में, SIDE EFFECT, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को डिटेल में एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। तो व्हाट्सएप कर सकते हैं आप nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर डायरेक्टली डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS, LINK आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.